नमस्कार साथियों, मैं सौरभ कोहली आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल में, जिसका नाम है ट्रिकी एजुकेशन। इसमें आप गवर्नमेंट जॉब से संबंधित और एजुकेशनल वीडियोस देखेंगे और उसका ज्ञान पाएँगे। धन्यवाद।
नमस्कार साथियों, मैं सौरभ कोहली आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल में, जिसका नाम है ट्रिकी एजुकेशन। आज हम चर्चा करेंगे क्लास इलेवेंथ के हिस्ट्री सब्जेक्ट चैप्टर तीन की, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। ये चैप्टर ग्यारहवीं क्लास के कक्षार्थियों के लिए तो उपयोगी है ही, साथ में KVS, NVS, D triple S B और अन्य गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए भी लाभकारी है। तो चलिए शुरू करते हैं हम। Main points of the chapter. Rome इतिहास को जानने के लिए जिन अवशेषों की सहारा लेना पड़ता था वह इस प्रकार है, या कहें तो रोम इतिहास को जानने के स्रोत हैं पाठ्य सामग्री, दस्तावेज आदि। रोम साम्राज्य में अनेक भाषाएँ बोली जाती थी, लेकिन प्रशासकीय भाषा यानी कि वहां की जो प्रशासन की भाषा थी वो लैटिन थी। तो ये हमें समझ आ गया कि अनेक भाषा तो बोली जाती थी, लेकिन प्रशासन की भाषा अनेक थी। प्रथम सम्राट अगस्तस ने 27 ईसा पूर्व में जो राज्य स्थापित किया उसे प्रिंसिपेट कहा जाता था। पिछली बार के डीएसएसबी, केवीएस, एनवीएस हर किसी में ये प्रश्न जरूर आया हुआ है। अगला पॉइंट है, रोमन साम्राज्य तीन महाद्वीपों में फैला था। पहला है अफ्रीका, दूसरा है एशिया, तीसरा है यूरोप। तो तीन साम्राज्य कौन-कौन से थे? अफ्रीका, एशिया और यूरोप में फैला था ये। रोमन साम्राज्य में पोम्पोई को छोड़कर साक्षरता कम थी। ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है आने वाले गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। रोमन साम्राज्य में पोम्पोई जो एक प्रांत था उसको छोड़कर साक्षरता दर कम थी। रोमन साम्राज्य श्रम प्रबंधन के लिए यानी कि लेबर मैनेजमेंट का अच्छा प्रावधान था वहां पर। रोमन साम्राज्य में श्रम प्रबंधन का अच्छा प्रावधान था। रोमन साम्राज्य में बंदरगाहों, खानों, खदानों और ईंट भट्टों तथा जैतून तेल की फैक्ट्रियां काफी संख्या में थी। तो ये हमें ध्यान रखना होगा कि रोमन साम्राज्य में बंदरगाहें, खाने, खदानें, ईंट भट्टे तथा जैतून तेल की फैक्ट्रियां थी, इसलिए वह आर्थिक रूप से काफी मजबूत था। रोमन साम्राज्य की आर्थिक स्थिति काफी मजबूत थी क्योंकि ये सब चीजें उसके पास थी। क्योंकि ये सब चीजें जिनके पास होंगी उनकी आर्थिक स्थिति तो वैसे ही मजबूत रहेगी।
रोमन साम्राज्य में श्रम प्रबंधन अच्छा था, ये हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। चौथी सदी सांस्कृतिक तथा आर्थिक हलचलों से युक्त थी। अगर हम बात करें चौथी शताब्दी सांस्कृतिक तथा आर्थिक हलचलों से युक्त थी। कॉन्टेस्टाइन ने ईसाई धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया। शासक था कॉन्टेस्टाइन, काफी इंपॉर्टेंट है। कॉन्टेस्टाइन ने ईसाई धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया था। इसके अलावा यहूदी धर्म रोम साम्राज्य का एक अन्य धर्म भी था। रोम साम्राज्य की प्रमुख खिलाड़ी यानी कि मेन जो कि खिलाड़ी बोले जाते हैं वो थी सेना, सीनेट और सम्राट। ये तीन प्रमुख खिलाड़ी थे। गणतंत्र ये एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें वास्तविक सत्ता सीनेट में निहित थी। दिनारियस रोम का एक चांदी का सिक्का जिसका भार लगभग 4.5 ग्राम था और यही सोलिडियस बोले तो वो सोने का सिक्का था। ध्यान रखने योग्य बात यह है कि दिनारियस रोम का एक चांदी का सिक्का था जिसका भार 4.5 ग्राम था और सॉलिडस सोने का सिक्का होता था जिसका भी भार 4.5 ग्राम ही होता था। रोम साम्राज्य में दास प्रजनन, दासों द्वारा बच्चे पैदा करना ताकि उनके बच्चे भी दास बन सके, ये दास प्रजनन का एक हिस्सा था। ड्रैकोनियन, ड्रैकोनियन यूनानी था, यह एक विधि निर्माता था। छठी शताब्दी का कठोर कानून निर्माता और इसने काफियों को मृत्युदंड भी दिया था। रोमन साम्राज्य को बेहतर तरीके से चलाने के लिए चौथी शताब्दी में दो भागों में बांट दिया गया। ये इंपॉर्टेंट चीज है कि कब बांटा गया उसे दो भागों में, चौथी शताब्दी में बेहतर चलाने के लिए। रोम के शासक अगस्तस का शासनकाल 27 ईसा पूर्व शांति के लिए जाना जाता है। रोम साम्राज्य में गणतंत्र 509 ईसा पूर्व से 27 ईसा पूर्व तक चला। 27 ईसा पूर्व में जूलियस सीजर के दत्तक पुत्र ऑक्टेवियन ने सत्ता अपने हाथ में ले ली तथा अगस्तस के नाम से शासन किया। यानी कि ये ध्यान रखने योग्य बात है, जो जूलियस सीजर का पुत्र था, दत्तक पुत्र, अपना पुत्र नहीं था उसका, ये उसका दत्तक पुत्र था, गोद लिया हुआ पुत्र था, जूलियस सीजर का पुत्र था ऑक्टेवियन। उसने किस नाम से शासन किया? अगस्तस नाम से शासन किया। रोमन समाज में नाभिकीय परिवार का चलन था, यानी कि न्यूक्लियर फैमिली।
सेंट ऑगस्टाइन उत्तरी अफ्रीका के हिप्पो ना, नामक नगर के बिशप थे। अब प्रश्न शुरू होते हैं। रोम साम्राज्य में पाए गए एम्फोरा के विषय में संक्षेप में लिखिए। यह एक प्रकार के मटके थे या कंटेनर थे जिनमें शराब, जैतून तेल तथा दूसरे तरल पदार्थ लाए ले जाते थे। रोम के मोंटे टेस्टेक्यू में पाँच करोड़ से अधिक एम्फोरा मिले हैं। मौसमी प्रवास क्या है? ऊँचे पहाड़ी क्षेत्रों तथा नीचे के मैदानी इलाकों में भेड़ बकरियों और दूसरे जानवरों को चराने के लिए चारागाहों की खोज तथा मौसम के अनुसार वार्षिक आवागमन करना ही मौसमी प्रवास कहलाता है। आगे हम देखते हैं फ्रैंकिनसेंस का अर्थ स्पष्ट कीजिए। फ्रैंकिनसेंस जैसे नाम से ही पता लगता है, फ्रैंकिनसेंस का अर्थ है फ्रेगनेंस वाली चीज़ से है। सुगंधित राल जिसमें धूप, परफ्यूम बनती थी जो बॉसवेलिया ट्री से मिलती थी। फ्रैंकिनसेंस किससे मिलती थी? बॉसवेलिया ट्री से प्राप्त होती थी। ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न भी बन सकता है केवीएस और एनवीएस के लिए, ध्यान रहे। अश्वारोही या नाइट वर्ग प्रश्न है। अश्वारोही या नाइट वर्ग के विषय में संक्षेप में लिखिए। वह सीनेटरों में किस प्रकार भिन्न थे? यह दूसरा सबसे अधिक शक्तिशाली वर्ग था, अश्वारोही यानी कि नाइट वर्ग एक शक्तिशाली वर्ग था। मौलिक रूप से ये घुड़सवार थे, लेकिन वक्त पड़ने पर यह अश्वारोही या नाइट भी बन जाते थे और ये किसान भी थे। सीनेटरों की ही तरह ज़्यादातर नाइट जमींदार होते थे, लेकिन उनमें कई लोग जहाजों के मालिक, व्यापारी और साहूकार भी थे। रोमोत्तर राज्य किन्हें कहा जाता है? ध्यान रहे, रोमोत्तर राज्य। रोमोत्तर राज्य रोम साम्राज्य पश्चिम में राजनीतिक रूप से विघटित हो गया था। उत्तर में आ, से आने वाले जर्मनिक समूह जैसे गोथ, वेंडाल, लोम्बार्ड आदि होते थे। ये सब उस समय के समूह थे जो उत्तर रोमोत्तर राज्य में रहते थे। रोम साम्राज्य में स्त्रियों की स्थिति। रोम साम्राज्य में स्त्रियों की स्थिति अच्छी सुदृढ़ स्थिति थी। पत्नी अपनी संपत्ति अपने पति को हस्तांतरित नहीं करती थी और पैतृक संपत्ति पर उनका अधिकार बना रहता था। महिला अपने पिता की मुख्य उत्तराधिकारी भी होती थी। उस समय तलाक आसान था। रोम साम्राज्य में श्रमिकों पर नियंत्रण रखने के तरीकों की सूची बनाई है। भूमध्य सागर और निकटवर्ती पूर्व में दासता की जड़ें मज़बूत थी। अगस्तस के शासनकाल में इटली की कुल पिचहत्तर लाख आबादी में तीस लाख दास थे। तो ये प्रश्न भी बन सकता है कि अगस्तस के शासनकाल में इटली के की कुल पिचहत्तर लाख आबादी में तीस लाख दास थे।
दासों को पूंजी निवेश समझा जाता था, उच्च वर्ग इन पर अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। रोम साम्राज्य के आर्थिक विस्तार का वर्णन कीजिए। रोम के साम्राज्य में बंदरगाह, खाने, खदानें, ईंट भट्टियाँ, तेल की फैक्ट्रियाँ थी। साम्राज्य के पास ऐसे काफ़ी क्षेत्र थे जो कि अपनी उर्वरता के लिए प्रसिद्ध थे। सबसे बड़ी बढ़िया अंगूरी शराब कैंपेनिया से आती थी। कैंपेनिया एक जगह थी जो सबसे बढ़िया अंगूरी शराब वहाँ से आती थी। सिसली से गेहूँ तथा गैलीली से गहन खेती होती थी। स्पेन में किसान पहाड़ियों की चोटियों पर बसे गाँवों में रहते थे। इन गाँवों को कैस्टेला कहा जाता था। अगला है, लोग सैनिक को क्यों चाहते थे? दास श्रमिकों की आपूर्ति में कमी आने का कारण क्या था? इनका परिणाम क्या था? रोमन साम्राज्य सांस्कृतिक दृष्टि से ईरान की तुलना में क्यों अधिक विविधतापूर्ण था? ध्यान रखने योग्य बात है, इस प्रश्न का यह भी उत्तर है, इस यहाँ पर काफ़ी सारे कल्चर थे। एक सौ दिन, तीन सौ पैंसठ दिन में से एक सौ छिहत्तर दिन तो यहाँ पर सांस्कृतिक कलाकृतियाँ ही होती रहती थी और कार्यक्रम होते रहते थे। रोमन साम्राज्य के पतन के कारणों को बताइए, रोम की नौकरशाही के बारे में बताइए, सम्राट डायक्लोशियन के बारे में बताइए, रोम के सम्राटों की तानाशाही पर किस प्रकार से अंकुश लगाया गया, इस तरह के प्रश्न भी आपको आ सकते हैं। तो आज हमने चर्चा करी है चैप्टर थ्री के बारे में, जिसका नाम है तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। इसी तरह आगे भी क्रमानुसार चैप्टर पाने के लिए और अच्छी समझ पाने के लिए केवीएस एनवीएस से जुड़ने के लिए इस चैनल से जुड़े रहिए, इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।